हाँ जी, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures के इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। तो रासायनिक बंध नाम का चैप्टर हमारा चल रहा था और रासायनिक बंध में आज हमारा एक बहुत ही खास और यूनिक टॉपिक है जिसका नाम है Born Haber Cycle. इस टॉपिक का आज हम अध्ययन करने वाले हैं। सभी का क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। एक बार जल्दी से बता दो ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है, so that we can start the session. थोड़ा सा लेट हो गया आज क्लास, सॉरी फॉर that, मतलब दो तीन मिनट हम लेट हैं। चलिए शुरू करते हैं। ओके ओके ओके, चलिए स्वागत है सभी का। जल्दी से बताओ सब कुछ परफेक्ट है। और पिछले दो लेक्चर, ये लेक्चर नंबर थ्री है बेटा, है ना, तो इसके पहले के दो लेक्चर आप लोगों ने देख रखे हैं क्या? कोई बच्चा देखो बीच में गैप आ गया था ना, संडे का छुट्टी आ गई थी, तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों का बैकलॉग क्लियर हो गया होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है अपना बैकलॉग को टाइमली क्लियर करना, अदरवाइज फिर क्या है चीज़ें अटकी रहती हैं। हम्म, ठीक है, ठीक है, ओके। वर्नियर कैलिपर के लिए काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही है, मैंने आपकी रिक्वेस्ट सुभाष सर को फॉरवर्ड कर दी है और सुभाष सर वर्नियर कैलिपर के ऊपर एक IITJEE slash NEET level का जो है एक लेक्चर जरूर लेंगे, डोंट वरी अबाउट that. और आज की क्लास में हम लोग Born Haber Cycle पढ़ेंगे। ये एक्चुअल में ना एक बड़ी बात बता दूं मैं आपको, ये पूरी साइकिल ऊर्जा से संबंधित है, मतलब ये पूरी साइकिल एनर्जी से संबंधित है, ऊर्जा से संबंधित है। ठीक है, तो आज इसी के बारे में बात करेंगे। स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहली बात, आयनिक बंध के बारे में आपने जो कुछ भी पढ़ा है ना, आज थोड़ा सा सीरियसली क्लास में ध्यान देना बेटा, क्योंकि आज का टॉपिक थोड़ा अलग है। आपने इससे पहले इस प्रकार का टॉपिक नहीं पढ़ा है और आज का टॉपिक चैप्टर नंबर थर्ड से काफी ज्यादा कनेक्टेड भी है। तो जिसका चैप्टर नंबर थर्ड देखा हुआ होगा पूरी तरह से अच्छे से सब कुछ समझा हुआ होगा, आज की क्लास उसी बच्चे को ज़्यादा समझ में आएगी, इसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। ठीक है, आयनिक बंध के बारे में हम लोग लास्ट क्लास में इतना पढ़ चुके हैं कि कैसे बनता है। शॉर्ट में अगर लिखें तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन का दान होता है और धनायन का निर्माण होता है। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन का दान होकर के धनायन का निर्माण होगा, फिर उसी इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया जाएगा किसी दूसरे के द्वारा और ऋणायन का निर्माण होगा। उसके बाद ये धनायन और ऋणायन आपस में मिलेंगे और इनके आपस में मिलने से आपके आयनिक यौगिक का निर्माण होगा। तो ये आपका है आयनिक यौगिक। अब क्लास की क्लास में जाते जाते हम लोगों ने एक ऊर्जा का नाम सुना था। सब बच्चे आ गए हैं। ट्वेल्थ की क्लास का मैंने अपडेट दिया था आज, तो जो बच्चे टेलीग्राम को फॉलो करते हैं, टेलीग्राम के ऊपर ashish singh lectures का जो हमारा चैनल बना हुआ है उसमें मैंने अपडेट दिया था कि ट्वेल्थ क्लास में हमें नया चैप्टर शुरू करना था, वो नया चैप्टर हम कल से स्टार्ट करेंगे। तो आज बच्चों को बैकलॉग कवर करने का या फिर रिवीजन करने का समय दिया गया है। कल से जो है हम लोग नया chapter coordination compound twelfth class में एप्लीकेशन में स्टार्ट करेंगे। तो जो भी बच्चों ने, इसलिए मैं बार-बार सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोगों में से अगर किसी ने भी टेलीग्राम ज्वाइन नहीं कर रखा है तो ashish singh lectures का टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लें, क्योंकि टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर हमेशा टाइमली सारी अपडेट्स देने का जो है हम प्रयास करते रहते हैं। चलिए बॉस, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं जालक ऊर्जा से चीजों को समझना। जालक ऊर्जा को इंग्लिश में बोलते हैं लैटिस एनर्जी। अब ये क्या चीज होती है, हल्का हल्का मैंने आपको पहले ही बताया था। ये जो आपका Na plus है, ये Na plus गैसीय अवस्था में जब इस Cl minus गैसीय अवस्था के साथ आकर्षण करेगा, Na plus गैसीय अवस्था में Cl minus गैसीय के साथ में जब आकर्षण करेगा तो इस आकर्षण से जो ऊर्जा बाहर निकलेगी या जो ऊर्जा मुक्त होगी उसे कहते हैं जालक ऊर्जा, या फिर उसको कहते हैं लैटिस एनर्जी। दो बार लिखा है मैंने सेम चीज, अच्छी चीजें, यहाँ हेडिंग लिख दी, यहाँ समझा दिया। तो जब Na plus और Cl minus इस अवस्था में मिलकर के NaCl ठोस बना रहे होंगे तो इनके बीच में जो आकर्षण होगा और इनके बीच में जो आकर्षण हो रहा है उस आकर्षण से जो ऊर्जा बाहर निकलेगी उसे हम कहेंगे जालक ऊर्जा। ठीक है क्या? यहां तक मक्खन है तो बताओ, फिर मैं आपको एक दूसरी ऊर्जा के बारे में बताता हूं। प्लीज। दूसरी ऊर्जा है, उसका नाम लिखिए संभवन ऊर्जा। इसके ठीक बाद दूसरी ऊर्जा जो हमें समझनी है वो है संभवन ऊर्जा। तो हेडिंग लगाएं सभी बच्चे, संभवन ऊर्जा।
संभवन ऊर्जा। संभवन ऊर्जा जिसको हम डेल्टा एच फॉर्मेशन भी कहते हैं, इसको पढ़ने जा रहे हैं। संभवन ऊर्जा जिसको हम डेल्टा एच फॉर्मेशन भी कहते हैं, ये इसका सिंबल है, हम इसको पढ़ने जा रहे हैं। जब एक मोल यौगिक को, जब एक मोल यौगिक को उसके तत्वों से बनाया जाता है, जब एक मोल यौगिक को उसके तत्वों से बनाया जाता है, वापस सुनो, संभवन ऊर्जा हम पढ़ रहे हैं, इंपॉर्टेंट है। जब एक मोल यौगिकों को, यौगिक को उसके तत्वों से बनाया जाता है, जब तत्व शुद्ध या स्थायी अवस्था में हो, जब तत्व शुद्ध या स्थायी अवस्था में हो, शुद्ध या स्थायी अवस्था में हो, मैं समझाऊँगा आपको अभी पूरा, अभी आप इसको लिख लें, अवस्था में हो, तो उसमें मुक्त ऊष्मा, तो उसमें जो ऊष्मा मुक्त होती है तो, तो मुक्त ऊष्मा को संभवन ऊष्मा कहा जाता है। मुक्त ऊष्मा को संभवन ऊष्मा कहा जाता है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी डेफिनेशन, इसका कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज जो आप ऊर्जाओं का चक्कर समझ रहे हो ना, उन ऊर्जाओं के चक्कर के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ, ये वीडियो सबको देखना है, NEET वालों को, जेई वालों को, सबके काम का है, बोर्ड बोर्ड सबको देखना है। देखो, सबसे पहली कंडीशन, मैं ना डेफिनेशंस के अंदर उन चीजों को अंडरलाइन करना पसंद करता हूं जो उस डेफिनेशन की जान होती है। तो यहां पर डेफिनेशन की जान कौन है? एक मोल यौगिक, ये इस डेफिनेशन की जान है। तो आपको जो यौगिक बनाना है वो एक मोल बनाना है। ठीक है, संभवन ऊष्मा का जब भी आप कैलकुलेशन कर रहे होगे या संभवन ऊष्मा की जब भी आप बात कर रहे होगे, तो जितना यौगिक आपको बनाने की परमिशन है वो है एक मोल, तो आपको केवल एक मोल यौगिक बनाना है। दूसरी बात, जैसे यहां पे हम किसकी बात कर रहे हैं, हम NaCl को बनाने की बात कर रहे हैं, तो हमारा एक मोल NaCl बनना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं।
ये कंडीशन हो गई। किससे बनाना है? उसके तत्वों से बनाना है, है ना। और एक कंडीशन और लिखी है कि तत्व एकदम शुद्ध होने चाहिए और अपनी स्थायी अवस्था में होने चाहिए। अब आप खुद सोचो, Na और Cl से NaCl बनता है, बात सही है, बट आपको जो NaCl बनाना है वो जिससे भी आप बनाओ वो अपने आप में अपनी शुद्ध अवस्था में होना चाहिए। अब आप बोलोगे सर इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब मैं क्लियर करता हूं। NaCl किन दो लोगों से मिलकर बनता है? Na और Cl से। Na अपनी शुद्ध अवस्था में कब होता है, सोचो, या Na किस अवस्था में स्थायी होता है? सोडियम एक धातु है और सोडियम ठोस अवस्था में रहती है। मतलब अगर मैं बोलूं सोडियम का स्थायी रूप कौन सा है, तो सोडियम का स्थायी रूप है Na solid. Sodium का स्थायी रूप है Na solid. फिर अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि दूसरा बंदा कौन है जिससे आप बनाना चाह रहे हो, क्लोरीन है। क्लोरीन का अपना शुद्ध अवस्था कौन सी है, क्लोरीन कौन सी अवस्था में शुद्ध रूप में रहता है, सोचो और कमेंट करो। तो क्लोरीन कौन सी अवस्था में शुद्ध अवस्था में रहता है, आपको कुछ सोचना है। आंसर है कि क्लोरीन Cl2 के रूप में शुद्ध अवस्था में रहता है। और Cl2 किस रूप में, गैस के रूप में। ये क्लोरीन की शुद्ध अवस्था है। अब अगर आप रिएक्शन लिख रहे हो जहां पे Cl केवल एक है, यहां पे कितने, दो, तो उसको बैलेंस करने के लिए हमें यहां पे हाफ लगाना पड़ेगा। तो जब ये रिएक्शन होगी, इस रिएक्शन में जब जो भी ऊर्जा मुक्त होगी उस ऊर्जा का नाम होगा संभवन ऊर्जा। कमेंट करके बताओ यहां तक की कहानी समझ में आ गई क्या, यहां तक की कहानी समझ में आ गई क्या?
हाँ जी बच्चों, क्लियर है क्या सब कुछ? कोई दिक्कत तो नहीं हो रही? आया समझ में? मजा आया क्लास में? देखो संभवन ऊर्जा, अब देखो आपके सामने ना दो, दो का बहुत बड़ा फर्क लिखा हुआ है, एक जालक ऊर्जा लिखा हुआ है, एक संभवन ऊर्जा लिखा हुआ है। ये दोनों फर्क को दिमाग में बिठाओ। जालक ऊर्जा का मतलब है जब Na plus gaseous ion Cl minus गैसीय आयन के साथ में आकर्षण कर रहा है तो जो ऊर्जा बाहर निकल रही है उसको हम कहते हैं जालक ऊर्जा। ये बिल्कुल अलग चीज है। और संभवन ऊर्जा क्या है? संभवन ऊर्जा का मतलब है आप एक मोल किसी का भी बनाओ, किसी भी यौगिक का, पर जब आप जिनसे भी बना रहे हो वो तत्व होने चाहिए और वो तत्व अपने स्थायी रूप में होने चाहिए। तो आप कुछ सोचो, NaCl को हम किससे बनाते हैं? सोडियम से और क्लोरीन से। सोडियम का स्थायी रूप कौन सा है? सोडियम का स्थायी रूप है जब वो ठोस रूप में होता है, और क्लोरीन का स्थायी रूप है जब वो क्लोरीन गैस के रूप में होता है। तो ये वाली रिएक्शन जो है, इस रिएक्शन की ऊर्जा संभवन ऊर्जा कहलाएगी। ये कहानी है यहां तक, ठीक है। यहां तक बिल्कुल क्लियर हो गया हो, हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गया हो, तो उसके बाद में बेटा फिर मैं स्टार्ट करूंगा Born Haber Cycle वाला टॉपिक। मस्त मक्खन है, मजा आ गया एकदम, बढ़ जाए आगे। तो ये मानते हुए कि ये स्लाइड आपको पूरी तरह से मक्खन हो चुकी है, अब हम हमारी अगली क्लास, अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। तो संभवन ऊर्जा के लिए आपने क्या देखा, अब समझना। आपका Na ठोस हाफ क्लोरीन गैस से मिलेगा तो क्या बनाएगा? NaCl ठोस, ठीक है। और इस प्रक्रिया में, इस रिएक्शन की इस प्रक्रिया में जो ऊर्जा का अंतर आएगा, जो ऊर्जा बाहर निकलेगी, वो है डेल्टा एच फॉर्मेशन, और उसको हम बोलेंगे संभवन ऊर्जा। उसको हम क्या बोलने वाले हैं? संभवन ऊर्जा बोलने वाले हैं। अब इस रिएक्शन को, इस ये जो हुआ है आपके सामने, इसी को एक दूसरे अंदाज में करके देखते हैं। यहां बहुत मजा आएगा। इसको एक दूसरे अंदाज में करके देखते हैं। हम ऐसा भी तो कर सकते हैं, ये एक तरीका है, this is the one format, ये एक वन फॉर्मेट है, ऐसे ये रिएक्शन हो रही है और इस रिएक्शन की ऊर्जा ये है। अब हम इसको और तरीकों से समझने की कोशिश करते हैं। देखना बेटा, हम ये च-, हम सबसे पहला काम ये कर रहे हैं कि जो आपका Na solid है, हम Na solid से Na gas बनाएंगे। ये कुछ ज्यादा ही बड़ा हो गया। हम Na solid से Na gas बनाएँगे। एक बात बताओ, किसी को ठोस से गैस बना रहे हो डायरेक्ट, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको ऊर्ध्वपातन के नाम से जानते हैं, सब्लिमेशन बोलते हैं इंग्लिश में। क्या इतनी बात क्लास 10th में पढ़ी थी? तो अगर इस Na solid को मैं Na gaseous में लेकर के जाऊँ तो मैं किस ऊर्जा की बात कर रहा हूंगा, मैं कौन से प्रक्रम की बात कर रहा हूंगा, मैं कौन से प्रोसेस की बात कर रहा हूंगा? तो मैं बात कर रहा हूं ऊर्ध्वपातन की। ऊर्ध्वपातन अपने आप हो जाता है या फिर उसके लिए ऊर्जा देनी पड़ती है? बताओ। ऊर्ध्वपातन जिसको हम अपने ऊर्ध्वपातन की बात करें, अपने आप हो जाता है या हमें ऊर्जा देनी पड़ती है? ऑब्वियस सी बात है, कोई ठोस से गैस में अपने आप तो जाएगा नहीं, आपको उसको ऊष्मा देनी पड़ेगी। तो ऊर्ध्वपातन ऊष्मा या ऊर्ध्वपातन ऊर्जा, सब्लिमेशन एनर्जी, ये हमको देनी पड़ती है। इसको बोलते हैं एस ई, सब्लिमेशन एनर्जी। तो सोडियम ठोस में था, उसको आपने सब्लिमेशन एनर्जी दी, क्या बन गया? Sodium gaseous. अब इसके बाद का काम क्या होगा? अब ऑब्वियस सी बात है, सोडियम गैसियस से तो कुछ होगा नहीं, अपन को इस सोडियम गैसियस के अंदर से इलेक्ट्रॉन निकाल करके इसको Na plus बनाना पड़ेगा। विलगित गैसीय परमाणु, विलगित गैसीय परमाणु, विलगित गैसीय परमाणु में से, विलगित गैसीय परमाणु में से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो ऊर्जा देनी पड़ती है उसको क्या बोलते हैं? आयनन विभव कहते हैं। और ये ऊर्जा भी हमें देनी पड़ेगी, वो अपने आप इलेक्ट्रॉन नहीं निकालेगा, इतना अच्छा नहीं है सोडियम, गैसीय अवस्था में है, अपने आप इलेक्ट्रॉन नहीं निकालेगा, हमें देनी पड़ेगी उसको एनर्जी इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए। तो हमने एनर्जी दी आयनन विभव के बराबर, और इसको बोलते हैं इंग्लिश में आयोनाइजेशन पोटेंशियल, शॉर्ट में आईपी कहते हैं। तो ये हमें देनी पड़ रही है, जो हम देंगे उसके लिए प्लस लिखेंगे, जो हम दे रहे हैं उसके लिए हम प्लस लिखेंगे, ठीक है, डन। इधर आते हैं, एक बात बताओ, क्लोरीन, क्लोरीन किस रूप में है? Cl2 के रूप में है। तो सबसे पहले Cl2 का मतलब क्या होता है? Cl एक बॉन्ड Cl। तो सबसे पहले हम ये चाहते हैं कि हमें एक क्लोरीन प्राप्त हो, तो एक क्लोरीन प्राप्त करने के लिए हम इसका बॉन्ड तोड़ेंगे। बॉन्ड को तोड़ने के लिए जो ऊर्जा देनी पड़ती है उसको बोलते हैं डिसोसिएशन एनर्जी। एनर्जी, एनर्जी पढ़ोगे आज आप दबा के। बॉन्ड तोड़ने के लिए जो हमें एनर्जी देनी पड़ती है उसको क्या बोलते हैं हम? डिसोसिएशन एनर्जी, और इसको कहा जाता है हिंदी में वियोजन ऊर्जा।
ठीक है, ठीक है, सही बात है। तो Cl Cl bond को तोड़ करके Cl को अलग करना पड़ेगा और उसमें जो ऊर्जा लगेगी उसको क्या कहेंगे? डिसोसिएशन एनर्जी डी, और ये भी हमको देनी पड़ेगी। पर हम यहाँ पे आधे Cl2 को तोड़ रहे हैं तो डिसोसिएशन एनर्जी भी हम आधी ही लिखेंगे। तो यहाँ पे हाफ है ना, तो Cl Cl bond को तोड़ने में ऊर्जा लगती है DE के बराबर। तो अगर अपन देखें तो एक मोल Cl2 को तोड़ने में ऊर्जा लगती है DE के बराबर, हम कितने को तोड़ रहे हैं? आधे को, तो यहाँ लिखेंगे D बाई टू। उससे हमें क्या प्राप्त होगा? एक अकेला Cl जो किस रूप में होगा? गैसीय रूप में होगा। सही है। आप तो बस मजे लेते जाओ टॉपिक के, आप तो बस चीजों को देखते जाओ, लास्ट में सब लिंक करना मेरा काम है। अब ये बताओ, Cl अपनी गैसीय अवस्था में है, ये जो इलेक्ट्रॉन सोडियम ने दिया है, अब ये Cl इस इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने के लिए तैयार है कि नहीं है? हाँ बिल्कुल है, आन मिलो सजना। Cl तो एक ही चीज बोल रहा है, आन मिलो सजना। तो इलेक्ट्रॉन जाएगा Cl के पास। जब कोई भी इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो आकर्षण होता है, उस आकर्षण को बोलते हैं इलेक्ट्रॉन बंधुता। और उस समय एनर्जी देनी नहीं पड़ती, उस समय तो उल्टा आकर्षण से एनर्जी बाहर निकलती है। चैप्टर नंबर थर्ड। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी दिखाई देगी, इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी दिखाई देगी, और वो ऊर्जा बाहर निकलेगी, इसलिए हम उसको बोल रहे हैं माइनस का ई ए। ये बन गया आपका Cl minus. ठीक है, Na plus किस रूप में है? गैसीय रूप में है। आप चाहो तो इसको थोड़ा सा बड़ा भी दिखा सकते हो। Cl gaseous से बन गया Cl minus gaseous. अब क्या होगा, अब क्या होगा बोलो, अब क्या होगा? अब ये होगा कि ये जो Na plus है ये इस Cl minus के साथ प्यार करेगा। उस प्यार को मैं क्या नाम दूँ? उस प्यार को जालक ऊर्जा का नाम दिया जाएगा। तो ये Cl minus, ये Na plus gaseous इस Cl minus gaseous से, ये Na plus gaseous इस Cl minus gaseous से प्यार करेगा तो क्या बनेगा? NaCl ठोस, और जो ऊर्जा बाहर निकलेगी वो क्या है? जालक ऊर्जा। ये ऊर्जा मुक्त होगी क्योंकि इनके बीच में प्यार है, आकर्षण है। तो अब ये दोनों मिलकर के क्या बनाएँगे? अब ये दोनों मिलकर के बनाएँगे NaCl। अब ये दोनों मिलकर के बनाएँगे NaCl। और इस NaCl के बनने में, इस NaCl के बनने में जो ऊर्जा मुक्त होगी वो कौन सी होगी? जालक ऊर्जा। उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे लैटिस एनर्जी।
आपको देनी पड़ेगी कि मुक्त होगी? मुक्त होगी, तो माइनस का एल ई। आया मजा समझ में? अच्छा लग रहा है? अब एक बात बताओ, कंबाइन करके अगर लिखना चाहें तो डायरेक्ट होता है तो कितनी ऊर्जा निकलेगी? डेल्टा एच फॉर्मेशन के बराबर। और इन सब रास्तों से होकर के जाएँ तो कौन-कौन सी ऊर्जा है? ऐसी प्लस में, आईपी प्लस में, ऐसे लिख लो, ऐसी प्लस में, आईपी प्लस में, डिसोसिएशन एनर्जी का हाफ प्लस में, इलेक्ट्रॉन बंधुता माइनस में, ये माइनस में। तो ये आपके पास ऊर्जा का फॉर्मूला हो गया कि अगर एक साथ बनाते हो तो ऐसे बनेगा, एक साथ ये रिएक्शन इस तरह से होती है तो ऊर्जा डेल्टा एच फॉर्मेशन के बराबर निकलेगी, और ये सारे स्टेप घूम करके होगी तो ये सारी ऊर्जाएँ इस स्टेप के बराबर करोगे तो ये फॉर्मूला बन के आएगा। एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आता है, आपको सारी ऊर्जाएँ दे रखी होंगी, कोई एक ऊर्जा जो है हो सकता है आपसे एग्जाम में पूछ रहा हो। और ये जो संपूर्ण साइकिल आपके सामने बनकर के तैयार हुई है, इस संपूर्ण साइकिल का नाम है Born Haber cycle. इसी को बोलते हैं Born Haber cycle, ऊर्जा को समझाने वाली साइकिल। बताओ कमेंट करके सब कुछ क्लियर है या नहीं है, फटाफट से प्लीज, फिर आगे बढ़ेंगे। मजा आया कि नहीं आया? और थोड़ा बहुत अगर कम भी समझ में आया है तो हम एक और एग्जाम्पल देखेंगे। ये एग्जाम्पल नंबर वन था Born Haber cycle के लिए, जिसमें हम एनएसीएल के निर्माण को पढ़ रहे थे। अब हम एक एग्जाम्पल और देखेंगे, उससे और चीजें क्लियर होंगी आपको। बताओ। ऊर्जा ही ऊर्जा, हाँ ऊर्जा ही ऊर्जा। जो प्लस हैं, जितने भी यहां पर प्लस हैं, जिन ऊर्जाओं के लिए प्लस लिखा है हमने ऊर्जा दी है, और जहां माइनस है वहां ऊर्जा बाहर निकली है। तो एक बात ध्यान रखना, जहां ये कैप्सूल लिखवा देता हूं मैं आपको ताकि आपको पता रहे थोड़ा सा, एक अच्छे से कैप्सूल के फॉर्म में लिखवाता हूं। जहां हम ऊर्जा देते हैं वहाँ साइन प्लस रहता है। जैसे सब्लिमेशन एनर्जी, ऊर्ध्वपातन ऊर्जा, हम ऊर्जा दे रहे हैं, ऊर्ध्वपातन ऊर्जा, हम ऊर्जा दे रहे हैं, और अगर हम ऊर्जा दे रहे हैं तो साइन क्या होगा? पॉजिटिव होगा। दूसरी ऊर्जा <coughs> जैसे वियोजन ऊर्जा, बंध तोड़ने के लिए हमेशा हम ऊर्जा देते हैं, तो अगर हम ऊर्जा दे रहे हैं वहाँ पर तो साइन पॉजिटिव होगा। इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने के लिए आयनन विभव, आयनन विभव, हम ऊर्जा देते हैं इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए, पॉजिटिव होगा। एक और चीज, आईपी वन, पहला इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए भी हमें ऊर्जा देनी पड़ती है, पॉजिटिव। दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए भी हमें ऊर्जा देनी पड़ती है, पॉजिटिव। तो आईपी हमेशा पॉजिटिव ही होती है। पर अगर इलेक्ट्रॉन बंधुता की बात करें तो जब पहला इलेक्ट्रॉन जाकर के जुड़ता है तो ऊर्जा बाहर निकलती है, और दूसरा इलेक्ट्रॉन जाकर के जुड़ता है तो ऊर्जा हमको देनी पड़ती है। तो जहाँ ई ए टू आता है वहाँ पर साइन पॉजिटिव होता है। अब आप बोलोगे सर ये कहानी समझ में नहीं आई, ये पॉइंट समझ में नहीं आया, तो मैं इसको अलग से अभी क्लियर करता हूँ, एक बार मुझे लिख लेने दो, ये पॉइंट मैं आपको अभी समझाता हूँ। दूसरी बात, जहाँ, जहाँ ऊर्जा बाहर निकलती है, जहाँ ऊर्जा बाहर निकलती है, जहाँ ऊर्जा बाहर निकलती है, या आप ये कह सकते हो कि जहाँ ऊर्जा मुक्त होती है, जहाँ ऊर्जा बाहर निकल रही है यहाँ पर, या जहाँ पर ऊर्जा मुक्त हो रही है, वहाँ पर जो साइन है वहाँ हमारा साइन नेगेटिव होता है। तो पॉजिटिव साइन हम कहाँ यूज कर रहे हैं ये पता होना चाहिए, और नेगेटिव साइन हम कहाँ यूज कर रहे हैं ये पता होना चाहिए। हम ध्यान से देखो, सबसे पहली बात, जालक ऊर्जा, ऊर्जा बाहर निकलती है, नेगेटिव है। और इलेक्ट्रॉन बंधुता में पहला इलेक्ट्रॉन जब जोड़ा जाता है तो ऊर्जा बाहर निकलती है, तो जनरली सामान्य रूप में ई ए वन जो है वो भी नेगेटिव होता है। ये सारी ऊर्जाएँ नेगेटिव वाली है। अब मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ। जैसे ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन में पहला इलेक्ट्रॉन आपने जोड़ा, तो जब ऑक्सीजन के अंदर, समझना बात को आराम से, जब ऑक्सीजन के अंदर पहला इलेक्ट्रॉन जोड़ा गया तो वो एक न्यूट्रल परमाणु में जोड़ा गया था, तो ऑक्सीजन ने उसका स्वागत किया और यहां पर जो ई ए वन है, इलेक्ट्रॉन बंधुता नंबर वन, उसका मान नेगेटिव है। पर आप ये सोचो, ये अपने आप हुआ, मैं यहां लिख देता हूं हिंदी में, ये चीज क्या हुई बेटा, ये चीज अपने आप हुई। अब इस ओ माइनस के अंदर जो पहले से नेगेटिव है उसमें अगर आप एक और इलेक्ट्रॉन जोड़ने की कोशिश करोगे, यहां मेरी बात को ध्यान सुनना भाई, ऑक्सीजन था, पहला इलेक्ट्रॉन आपने जोड़ा, उसने कुछ नहीं कहा आपको, खुशी खुशी पहले इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर जोड़ लिया, बहुत खुश होकर के। पर दूसरे इलेक्ट्रॉन जब आएगा तो पहले से नेगेटिव है, तो दूसरा इलेक्ट्रॉन हम किस में जोड़ रहे हैं, ऋणायन में जोड़ रहे हैं, जिसका जैफ ऑलरेडी बहुत कम है उदासीन की तुलना में। तो दूसरा इलेक्ट्रॉन आप ऋणायन में जोड़ रहे हो, तो यहां पर जबरदस्ती करनी पड़ेगी, हमें ऊर्जा देनी पड़ेगी उसको एक और इलेक्ट्रॉन ऐड करने के लिए, वो अपने आप नहीं करेगा, इसलिए ई ए टू जो है वो पॉजिटिव होगा। और इसीलिए यहां पर देखो मैंने लिखा था कि ई ए टू जो है वो पॉजिटिव है। समझ आ गई क्या ये बात? ये बात समझ में आ गई हो तो Born Haber Cycle का हम दूसरा एग्जाम्पल कवर करते हैं, जिससे चीज़ें आपको और क्लियर होंगी। कमेंट करके बताइए प्लीज़ सभी बच्चे। प्राची हैं, आदित्य हैं, स्वीट की बिंदु है, कैसे कैसे नाम है, आशीष कुमार रॉय जी हैं, क्रिकेट गेमर हैं यहाँ पे, किसी वाली इमोजी भेज रहे हैं, शालिनी हैं, जिद्दी क्यून है, क्लासिक गेमर है, बॉलीवुड इंट्रो 44 है, डॉक्टर प्रवीण यादव, पवन यादव भी पढ़ रहे हैं, सचिन जी भी हैं, क्या बात है, गोपाल जी भी हैं यहाँ पे, गोपाल शर्मा जी कह रहे हैं मज़ा आ गया, प्रवीण फर, प्रवीण परमार हैं, ए एस एल लिखा हुआ है, बहुत अच्छा लग रहा है देख के, अर्पिता पांडे हैं ए एस एल से, अतुल कुमार भी हैं, रोहित भी हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलो अब हम एग्जाम्पल नंबर दो पे चलते हैं और एग्जाम्पल नंबर दो को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। आपको मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाना है सॉलिड, कैसे बनाओगे?
संभवन ऊर्जा के लिए मैंने क्या बताया, इनको इनके तत्वों से बनाओ, पर जिन तत्वों से बना रहे हो वो तत्व अपनी अपनी स्थायी अवस्था में होने चाहिए। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनेगा मैग्नीशियम से और ऑक्सीजन से, और मैग्नीशियम ऑक्सीजन दोनों जो है वो अपनी स्थायी अवस्था में होनी चाहिए। तो मैग्नीशियम सॉलिड होगा तो वो अपनी स्थायी अवस्था में होगा, और आपको पता है ऑक्सीजन की स्थायी अवस्था O2 है गैसियस, और वो भी आपको यहाँ पे एक मोल बनाने की परमिशन है, तो आप आधा ऑक्सीजन काम में लोगे। ये जो रिएक्शन है, इस रिएक्शन के लिए जो ऊर्जा होगी वो इस अभिक्रिया की डेल्टा एच फॉर्मेशन बनेगी। यहाँ जो ऊर्जा बाहर निकलेगी वो होगी संभवन ऊर्जा, डेल्टा एच फॉर्मेशन, राइट। अब इसी रिएक्शन को हम दूसरे मेथड से करके देखते हैं, मेथड नंबर टू। तो इसी रिएक्शन को अब हम दूसरे मेथड से करना शुरू करते हैं। तो मैग्नीशियम सॉलिड है, सबसे पहला काम वही, आपको मैग्नीशियम को गैस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये आप खुद कर, कर लोगे मेरे साथ साथ। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है, बहुत मजा आने वाला है। तो मैग्नीशियम को गैस में बदलना पड़ेगा, इसके लिए आपको ऊर्ध्वपातन ऊर्जा, जिसको हम इंग्लिश में सब्लिमेशन एनर्जी बोलते हैं, वो देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे आपको देनी पड़ेगी सब्लिमेशन एनर्जी एस ई, वो भी पॉजिटिव, पॉजिटिव सब्लिमेशन एनर्जी आपको देनी पड़ेगी। अब क्या होगा, इसके बाद आपको इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा, तो आप दोगे I P one, तो बनेगा मैग्नीशियम पॉजिटिव। बट यहाँ जो मैग्नीशियम पे आवेश है ना वो प्लस टू है और ऑक्सीजन पे आवेश माइनस का टू है, तो ऑक्सीजन भी हमें माइनस टू में चाहिए और मैग्नीशियम हमें प्लस टू में चाहिए। तो एक इलेक्ट्रॉन निकाला तो बना एम जी प्लस, एक और इलेक्ट्रॉन निकालेंगे I P to भी हमें ही ऊर्जा देनी पड़ेगी, पॉजिटिव होगा और बनकर के तैयार होगा एम जी प्लस टू। ये मैग्नीशियम की कहानी यहाँ पे समाप्त होती है। अब जरा ऑक्सीजन की बात कर लें, तो ऑक्सीजन गैसियस में है। सबसे पहले तो आपको इसको तोड़ना पड़ेगा ना, क्योंकि ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में बॉन्ड है तो बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको इसको देनी पड़ेगी डिसोसिएशन एनर्जी, वियोजन ऊर्जा, और आधा मोल की बात हो रही है तो आपको आधी देनी पड़ेगी। अब आपको मिलेगी ऑक्सीजन गैसीय अवस्था में। सब कुछ सिस्टमेटिक है और आपकी आँखों के सामने है। अब ये सोचो, जब ये इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगी तो पहला इलेक्ट्रॉन ग्रहण होगा। हमेशा जो पहली इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है वो तो माइनस होती है, तो पहले वाली इलेक्ट्रॉन बंधुता माइनस होगी और बनेगा ओ माइनस। बट जो दूसरी वाली होगी उसमें जबरदस्ती दूसरा इलेक्ट्रॉन ऐड कर रहे हैं तो हमें ऊर्जा देनी पड़ेगी। दूसरी वाली किसमें होगी? प्लस में होगी। यही बात मैं आपको इसके पहले वाली स्लाइड में समझा रहा था। आया समझ में? हम्म, आ रहा मजा भाई। पहला इलेक्ट्रॉन तो अपने आप ले लेगा ना वो, अपने आप, याद करो अभी सिखाया। पहले इलेक्ट्रॉन वाला काम तो अपने आप होगा, अपने आप होगा तो ऊर्जा बाहर निकलेगी, बाहर निकलेगी तो नेगेटिव आएगा। दूसरा इलेक्ट्रॉन जोड़ने का काम जबरदस्ती होगा तो आपको ऊर्जा देनी पड़ेगी, और जब भी आप ऊर्जा देते हो साइन पॉजिटिव होता है। देखो लिखवाया था, जब हम ऊर्जा देते हैं तो साइन पॉजिटिव होता है, जब ऊर्जा बाहर निकलती है या मुक्त होती है तो साइन नेगेटिव होता है। ठीक है, अब इन दोनों के प्यार मोहब्बत को क्या नाम दूं? तो इन दोनों की प्यार मोहब्बत को जालक ऊर्जा का नाम दिया जाएगा, और इन दोनों की प्यार मोहब्बत से सीधा आपका यौगिक बन के तैयार होगा, और इसको बोलेंगे जालक ऊर्जा, लैटिस एनर्जी। ठीक है, ये भी माइनस में होगी। अब ऊर्जाओं का अगर योग करके लिखना चाहो तो ये जो डेल्टा एच फॉर्मेशन है, अब तो सारे बच्चे होशियार हैं, कर लेंगे। सबसे पहले सब्लिमेशन एनर्जी प्लस में, I P one I P two plus में, उसके बाद D E two by two plus में, उसके बाद ई ए वन माइनस में, उसके बाद ई ए टू प्लस में, बस हो गया। हाँ, माइनस का लैटिस एनर्जी, एल ए नहीं एल ई, ये ऊर्जा का समीकरण यहाँ पे बनेगा। ठीक है क्या? बताइए, ठीक है?
आ गया मजा? ठीक। अब हमें आज की क्लास का लास्ट टॉपिक पढ़ना है, जालक ऊर्जा की निर्भरता। जो धनायन ऋणायन के बीच में प्यार है वो किस पे निर्भर करता है? तो लैटिस एनर्जी, जालक ऊर्जा की निर्भरता को हम पढ़ेंगे। स्टार्ट करें, एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहली बात, सबसे पहली और सबसे बढ़िया बात बताता हूं मैं आपको। जालक ऊर्जा जो होती है ना, जालन लिख दिया, जो जालक ऊर्जा है वो समानुपाती होती है धनायन का आवेश, मतलब जितना ज्यादा आवेश धनायन पर होगा, जितना पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होगा उतना आकर्षण ज्यादा होगा, साथ ही साथ ऋणायन पर आवेश, तो जितना धनायन ऋणायन पर आवेश ज्यादा होगा उतना ही मजा आएगा, उतना ही ज्यादा आकर्षण दोनों के बीच में होगा, और जितना ज्यादा आकर्षण होगा बेटा उतना ही जबरदस्त जालक ऊर्जा देखने को मिलेगी। पहली बात यह है। दूसरी बात, धनायन और ऋणायन के बीच में जो दूरी है ना, वो दूरी के जालक ऊर्जा व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब जितना ज्यादा ये इनके बीच की दूरी होगी ना, उतना ही ज्यादा, उतना ही कम होगी जालक ऊर्जा। ऑब्वियस सी बात है, जब प्यार है तो दूरी कैसी, जब प्यार है तो दूरी कैसी, और दूरी है तो प्यार कैसा, है ना, वही वाली बात है। तो जितना ये पास रहेंगे उतना ज्यादा प्यार रहेगा इनके बीच में, और उतनी ही ज्यादा आकर्षण से ऊर्जा बाहर निकलेगी, उतना ही ज्यादा जालक ऊर्जा होगी। कॉमन पॉइंट है, सही है। चलो समझ गए बच्चे हैं, प्यार की बात आती है हमारे जल्दी समझ में आता है सर। तो दूरी जो है जितनी ज्यादा होगी उतना मजा नहीं आएगा। और दूरी ज्यादा कब होगी? दूरी ज्यादा तब होगी जब आकार ज्यादा होगा। सोचो, अगर दो छोटे छोटे धनायन ऋणायन हैं तो दूरी कम होगी, बड़े बड़े हैं तो उनके बीच की दूरी ज्यादा होगी। तो जालक ऊर्जा कम कब होती है? जालक ऊर्जा कम तब भी होती है जब आकार आपका ज्यादा हो, क्योंकि आकार ज्यादा होगा तो उससे धनायन ऋणायन के बीच की दूरी भी ज्यादा होगी, वो दूरी ज्यादा होगी तो जालक ऊर्जा कम होगी। ये मोटे मोटे पॉइंट आपको याद रखने हैं, ये सारे पॉइंट आपको कुछ क्वेश्चंस के आंसर करने में मदद करेंगे। अब मैं आपसे दो सवाल पूछता हूं जिसको हम टी आर क्यू बोलते हैं, टॉपिक रिलेटेड क्वेश्चन। आपको बताना है जालक ऊर्जा किसमें ज्यादा है, ठीक है। फर्स्ट, NaF में ज़्यादा है, MgF2 में ज़्यादा है या AlF3 में ज़्यादा है? तीनों में से बताओ जालक ऊर्जा किसमें ज़्यादा है, है ना? इन तीनों में से बताओ जालक ऊर्जा किसमें ज़्यादा है। दूसरा, एक मिनट, हाँ, NaF में ज़्यादा है, NaCl में ज़्यादा है या NaBr में ज़्यादा है? प्लीज कमेंट गाइस। और अब आपको याद आएगा, फोकस, मैंने बोला था ना कि NaF की जालक ऊर्जा ज़्यादा होती है, इसी रीजन से कल हम एक टॉपिक पढ़ रहे थे, आपको याद होगा, जहाँ इलेक्ट्रॉन बंधुता के बेस पे आंसर करना था, है ना, वहाँ आप Na और Cl को लेकर कंफ्यूज हो रहे थे, तब मैंने आपको ये कहा था कि जालक ऊर्जा ज़्यादा है NaF की, इसलिए वो बेहतर है। याद आया आपको कल की क्लास में? आज आप बेटर रिलेट कर पाओगे उसको, क्योंकि जालक ऊर्जा की निर्भरता आपने पढ़ ली है। आंसर बताओ फिर बताता हूँ। कमेंट आ गए हैं, देखो यहाँ पर इस पर आवेश है प्लस, इस पे है माइनस, एम जी पे है plus two, F two minus two, क्योंकि दो एफ है ना, दो एफ है तो दोनों एफ पे मिला के माइनस का दो होगा। एल्यूमिनियम पे प्लस थ्री और तीन एफ है तो माइनस का तीन। तो जितना ज्यादा धनायन और ऋणायन पे आवेश होगा उतनी ही जालक ऊर्जा ज्यादा होगी। तो इस हिसाब से सबसे ज्यादा आवेश यहाँ है, जालक ऊर्जा सबसे ज्यादा यहाँ पर है, उससे कम आवेश यहाँ है, उससे कम यहाँ, सबसे कम यहाँ पर। तो यहाँ जो है आवेश ज्यादा है, इसी रीजन से ऐसा हो रहा है। आ गया याद? यहाँ आवेश सेम है, आकार देखना पड़ेगा। N A F, N A भी छोटा है, एफ भी छोटा है, तो आर कम होगा, बीच की दूरी कम होगी, बीच की दूरी कम होगी तो जालक ऊर्जा ज्यादा होगी। यहाँ आकार एन ए का तो उतना ही है, सी एल का बढ़ गया, बीच की दूरी बढ़ जाएगी, एन ए का आकार उतना ही, बी आर का और बढ़ गया, बीच की दूरी और बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे इधर से इधर जाएँगे तो दूरी बढ़ रही है, दूरी बढ़ रही है तो आपका जालक ऊर्जा कम होगी। तो सबसे ज्यादा जालक ऊर्जा किसकी होगी? NaF की, उससे कम NaCl की, उससे कम NaBr की। इसलिए कल मैंने ये कहा था कि जालक ऊर्जा ज्यादा होने के कारण ये सबसे बेहतरीन आयनिक ठोस है। कमेंट करके बताओ मक्खन है क्या, क्योंकि इसके बाद आज की क्लास के टॉपिक्स कंप्लीट है। कल की क्लास से रिलेट करने में किसी को कोई समस्या तो नहीं हुई ना? अच्छे से रिलेट हो गया बेटा, बढ़िया, मजा आ गया। चलो तो सो फार सो गुड। हम लोगों ने जो है अभी सबसे पहली क्लास में रासायनिक बंध कैसे बनता है उसको बहुत अच्छे से समझ लिया। रासायनिक बंध बनने के कारण और उन सब के बारे में डिटेल में बात करी। फिर अगली क्लास में हमने आयनिक बंध को बहुत अच्छे से पढ़ा कि आयनिक बंध जो है वो क्यों बनता है, कैसे बनता है। उसके बाद उससे अगली क्लास में अभी तक हम लोगों ने जो है Born Haber Cycle से ऊर्जाओं को बहुत अच्छे समझ लिया। तो आज की क्लास में आपने Born Haber Cycle की मदद से सारी ऊर्जाओं को अच्छे समझा। अब जो अगली क्लास होगी वो लास्ट क्लास होगी आयनिक बंध की, और नेक्स्ट क्लास में हम लोग एक बहुत ही तगड़ा टॉपिक पढ़ेंगे, जिस टॉपिक में हम एक इंटरेस्टिंग चीज कवर करेंगे जिसका नाम होगा फैजान का नियम। तो कल की क्लास और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वहाँ पे आप फैजान के नियम का बहुत डिटेल में अध्ययन करोगे। और यहाँ से काफ़ी कंपटीशन एग्जाम्स में सवाल आते हैं। ये जो आप पढ़ रहे हो ना अभी, यहाँ से हर तरह के कंपटीशन एग्जाम में थोड़े बहुत थोड़े बहुत थोड़े बहुत सवाल आते ही हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है। और जैसा मैंने आपको बताया, हमारा टारगेट बिल्कुल क्लियर है कि जब आप 2024 के अंदर बोर्ड एग्जाम दोगे तो बोर्ड में आपके 100 आउट ऑफ 100 आने चाहिए। और दूसरा, जब आप जेई और NEET का एग्ज़ाम दो या फिर आपको एनडीए भी देना हो, जो भी कंपटीशन एग्ज़ाम दो, जहाँ भी फिजिक्स केमिस्ट्री आए आप मस्त कर पाओ, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स आए, बायो आए, आपका रिजल्ट बेस्ट से बेस्ट होना चाहिए। यही हमारा सबसे बड़ा टारगेट है। आपने अभी तक भी अगर बैच ज्वाइन नहीं करा तो बहुत आसान है, नीचे नंबर है, एक बार बैच के लिए आपको बस कॉल करना है, टीम आपको पूरा गाइड कर देगी कि बैच को ज्वाइन कैसे कर सकते हैं। दूसरी बात, टेलीग्राम जो है, टेलीग्राम को आपको ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको क्लास के बारे में सारे अपडेट्स मिलेंगे। चैप्टर के कलर हैंड रिटन नोट्स बनकर के रेडी हैं और वो सारे नोट्स आपको जो है एप्लीकेशन में बैच के अंदर मिलेंगे, जो पूरे दो साल 2024 तक आपके काम आएंगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ सब कुछ बढ़िया है। और इसी के साथ आज की क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। आपके लिए थोड़ा सा होमवर्क है कि कमेंट सेक्शन में आपको जालक ऊर्जा के बारे में कमेंट करना है। ठीक है, कि जालक ऊर्जा क्या होती है, आपने उसके बारे में क्या समझा, क्योंकि ये आज की क्लास से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक था। और एक बार फिर बता दूं, ये चैप्टर वो चैप्टर है जो आपको क्लास ट्वेल्थ में पढ़कर जाना ही जाना है, किसी भी हालत में पढ़ के जाना है, छोड़ नहीं सकते हैं इस चैप्टर को। इसीलिए इस चैप्टर को सिंसियरली पढ़ना। आगे इस चैप्टर में बहुत कुछ इंटरेस्टिंग आने वाला है, मजा आ जाएगा आपको पढ़ करके। और ये क्लास कैसी लगी, कुछ भी कुछ भी हो जाए, ये कमेंट करके जरूर जाना कि क्लास कैसी लगी, और गर्व से कहो कि तुम ए एस लेयर हो। बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर। और हाँ, अब फिजिक्स की क्लास मिस मत किया करो, केमिस्ट्री क्लास मिस मत किया करो, रेगुलर क्लासेस अटेंड करो, बहुत मजा आएगा। बैकलॉग है तो पड़ा रहने दो, अभी रेगुलर क्लास अटेंड करो, फिर हम वन शॉट लेकर के बैकलॉग को कवर करेंगे। Okay, bye bye.